Students, welcome to my channel. मैं हूं प्रवीण सर और मैं इस वीडियो में आप लोगों से डिस्कस कर रहा हूं question number 21 of cbse sample paper for the board examination 2024। Question number 21 कुछ इस तरह से है। Atishyokti ltd जिसकी रजिस्टर्ड कैपिटल है रुपीज़ ट्वेंटी लाख और जो डिवाइडेड है टू लाख इक्विटी शेयर्स में और शेयर की फेस वैल्यू है रुपीज़ टेन पर शेयर। कंपनी तीन रुपये एप्लीकेशन पे ले रही है, छः वो allotment पे ले रही है जिसमें रुपीज़ वन premium के भी हैं, यानी पाँच कैपिटल के और एक premium का, और बचा हुआ दो पर शेयर वो लेगी फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे। फर्स्ट एंड फाइनल कॉल दो की कैसे है वो समझ लीजिए। तीन application के जोड़िए, पाँच allotment के जोड़िए, छः की में एक premium है इसलिए मैं पाँच बोल रहा हूँ, तो तीन और पाँच आठ हो गए, फेस वैल्यू दस है, दस में से आठ कम कर दीजिए, बचे दो रुपये। तो दो रुपये कंपनी कॉल पे ले रही है। ठीक है बच्चों, first and final call. Company ने पूरे टू लाख शेयर्स इशू नहीं करे हैं, कंपनी ने इशू करे हैं केवल eighty thousand shares for public subscription, और कंपनी ने सारा पैसा इन शेयर्स पे मांग भी लिया और उसे मिल भी गया, एक्सेप्ट पाँच हज़ार शेयर्स जो Manish के पास है और चार हज़ार शेयर्स जो Alok के पास है। इन शेयर्स पे कंपनी को पैसे नहीं मिले हैं। Manish ने allotment और कॉल दोनों नहीं दिया और Alok ने सिर्फ कॉल मनी नहीं दिया। Manish जिस पे पाँच हज़ार शेयर हैं इसने allotment और कॉल दोनों नहीं दिया है। Alok जिस पे चार हज़ार शेयर हैं इसने केवल कॉल मनी नहीं दिया है। ठीक है बच्चों, अब कंपनी ने जो शेयर फॉरफीट करे हैं वो केवल Manish के करे हैं, यानी पाँच हज़ार शेयर जो Manish के पास थे उनको ही फॉरफीट किया गया है। Alok के जो चार हज़ार शेयर हैं उन्हें फॉरफीट नहीं करा गया है। Manish के फॉरफीट किए हुए पाँच हज़ार शेयर में से केवल तीन हज़ार शेयर ही कंपनी ने री इशू करे हैं। इनको रुपीज़ नाइन पर शेयर का री इशू किया गया है by the company, fully paid up मानते हुए। आपसे कहा गया है कि शेयर कैपिटल शो करिए in the books of the company और साथ के साथ उनका नोट्स टू अकाउंट ही बनाइए। तो आइए बच्चों पहले नोट्स टू अकाउंट से ही शुरुआत कर लेते हैं। बच्चों हम नोट्स टू अकाउंट बनाएंगे शेयर कैपिटल का, और उसमें सबसे पहले आप ये हेडिंग डाल दीजिएगा नोट्स टू अकाउंट, फिर लिखिएगा नंबर वन। ठीक है बच्चों, this is note number one, और लिखिए शेयर कैपिटल, और इसके नीचे लिखिए सबसे पहले ऑथराइज कैपिटल। और हम जानते हैं कंपनी की ऑथराइज कैपिटल जो है वो टू लाख इक्विटी शेयर्स है और हर एक शेयर जो है वो रुपीज़ टेन का है। तो लिखिए two lakh equity shares of rupees 10 each. 2 lakh into 10 होता है बच्चों रुपीज 20 लाख। तो आपकी ऑथराइज कैपिटल टोटल है रुपीज 20 लाख। ठीक है बच्चों, ये देख लीजिए पूरा। उसके बाद आपको लिखना है इशूड कैपिटल। इशूड कैपिटल में आप लिखेंगे बच्चों 80,000 Equity Shares, क्योंकि कंपनी ने 80,000 Equity Shares को ही इशू किया था for subscription of rupees 10 each. ये आ जाएगा रुपीज 8 लाख। ठीक है बच्चों, तो आपका ऑथराइज कैपिटल और इशूड कैपिटल तो हमने लिख लिया। ये ऑथराइज कैपिटल और इशूड कैपिटल केवल नोट्स टू अकाउंट के अंदर ही रहती हैं। ठीक है बच्चों, इनको कंपनी की बैलेंस शीट में शो नहीं किया जाता। बैलेंस शीट में शो की जाती है सब्सक्राइब कैपिटल। अब सब्सक्राइब कैपिटल भी फर्दर दो तरह की होती है, एक होती है सब्सक्राइब एंड फुली पेड और दूसरी होती है subscribe but not fully paid. तो हमारे इस क्वेश्चन में भी सब्सक्राइब कैपिटल के फर्दर दो पार्ट्स हैं, सब्सक्राइब एंड फुली पेड जिसमें हम शो करेंगे 74,000 शेयर्स को। आ, कैसे शो करेंगे मैं जरूर बताऊंगा आप लोगों को बच्चों। और दूसरा है आपका subscribe but not fully paid जिसमें हम शो करेंगे 4,000 शेयर्स को। ठीक है बच्चों, जो 4,000 कैसे आएगा वो आपको बताऊंगा बच्चों। उसके अलावा हम फॉरफिट शेयर्स, अ, अकाउंट का एक वैल्यू शो, अ, ऐड करेंगे जिसमें 2,000 शेयर्स होंगे। ठीक है बच्चों, तो सब्सक्राइब कैपिटल को इस तरह से हम शो करेंगे, subscribe and fully paid, subscribe but not fully paid और तीसरा फॉरफिटेड शेयर्स। ठीक है बच्चों, तो सब्सक्राइब कैपिटल को लिखते हैं बच्चों, आइए। सब्सक्राइब कैपिटल में पहले आएगी subscribed and fully paid up.
अब ये मैंने आपको बताया था 74,000 शेयर्स आएंगे यहाँ पर, तो वो 74,000 शेयर्स कैसे आएंगे समझ लीजिए। कंपनी ने टोटल 80,000 शेयर इशू किए थे और क्वेश्चन में बताया तो नहीं गया था, लेकिन अंडरस्टूड है कि शेयर, अ, का जो इशू है वो फुली सब्सक्राइब्ड हो गया। अब उसमें से 9,000 शेयर्स पे अरियर आया था, 5,000 Manish के थे और 4,000 Alok के थे। इसका मतलब 71,000 शेयर्स पे कोई अरियर नहीं था। कंपनी ने पूरा पैसा मांग भी लिया था, क्वेश्चन में लिखा भी था इसी बात। तो 71,000 तो वो गए जिन पे शुरू से ही कोई अरियर नहीं था। ठीक है बच्चों, और आप जानते हैं कि आपने Manish के शेयर ही फॉरफिट करे थे, Alok के शेयर फॉरफिट नहीं करे थे। और Manish के फॉरफिट शेयर में से 3,000 शेयर्स को फुली पेड अप मानते हुए बाद में दोबारा इशू कर दिया गया था, री इशू कर दिया गया था। तो इन 71,000 शेयर्स में जिनमें शुरू से कोई अरियर नहीं था, वो 3,000 शेयर्स भी ऐड कर दीजिए जो Manish के थे और उन्हें री इशू कर दिया गया था। दैट्स वाई ये 74,000 शेयर्स हो गए बच्चों। तो 74,000 equity shares of rupees 10 each, जो कि आ जाएगा रुपीज सेवन लाख फोर्टी थाउजेंड। सही है बच्चों। अब आते हैं subscribe but not fully paid में। इसमें वो 4,000 शेयर्स आएंगे बच्चों जो Alok के थे, जिन पे अरियर भी था और जिनको फॉरफिट नहीं करा गया था। अब क्योंकि इन शेयर्स पे अरियर था तो वो शेयर सब्सक्राइब एंड फुली पेड में तो आ ही नहीं सकते हैं। अब इन शेयर को क्योंकि फॉरफिट भी नहीं किया गया था इसलिए वो फॉरफिट शेयर अकाउंट के अंदर भी नहीं आ सकते हैं। तो इसलिए इन 4,000 शेयर्स को लिखा गया subscribe but not fully paid के अंदर। 4,000 equity shares of rupees 10 each, ये है आपका 40,000। माइनस कर दीजिए कॉल्स इन अरियर्स, आप लोग पूरा लिखिएगा बच्चों। और कॉल्स इन अरियर्स जो है वो आएगा 4,000 इंटू 2, क्योंकि Alok ने सिर्फ आखिरी की कॉल नहीं दी थी, तो जो पैसा उसने नहीं दिया वो हटा दीजिए। ये आ जाएगा रुपीज 32,000। ठीक है बच्चों। अब फॉरफिटेड शेयर अकाउंट आपको लिखना है जिसके अंदर 2000 शेयर्स हैं Manish के, वो वाले शेयर्स जो फॉरफिट तो हो गए थे मगर री इशू नहीं हुए हैं, तो इसको आपको ऐड करना है फॉरफिटेड शेयर्स अकाउंट।
ठीक है बच्चों, इसमें Manish के वो 2000 शेयर्स हैं जिन पे जिन्हें company ने फॉरफिट कर लिया था मगर रीइशू नहीं किया था। अब इन फॉरफिट शेयर्स का केवल वही पैसा लिखा जाएगा जो मिला हुआ है। ठीक है बच्चों, because forfeit share account में वही पैसा लिखा जाता है जो company को मिल चुका होता है उन फॉरफिटेड शेयर्स पे। ठीक है, और Manish ने केवल और केवल application दी है जो कि रुपीज़ थ्री पर शेयर थी, तो इसका मतलब फॉरफिट शेयर अकाउंट का बैलेंस है रुपीज़ सिक्स थाउजेंड। अब इन तीनों को ऐड कर लीजिए, सेवन लाख फोर्टी को, थर्टी टू को और सिक्स को, ये आ जाएगा सेवन लाख सेवेंटी एट थाउजेंड। ये सेवन लाख सेवेंटी एट थाउजेंड आपका जाएगा in the balance sheet of the company under the heading share holder fund, और सब हेड आपका होगा शेयर कैपिटल, और शेयर कैपिटल के सामने अमाउंट कॉलम में ये अमाउंट आपको लिखना है rupees seven lakh seventy eight thousand. Clear बच्चों? आप इस पूरे, अ, उसको नोट्स टू अकाउंट को एक बार देख लीजिए। ठीक है बच्चों, authorised, issued, subscribed. Authorise capital और इशूड कैपिटल लिखना इतना दिक्कत नहीं होती है, मेन आपका सब्सक्राइब कैपिटल को लिखना में दिक्कत आती है। Subscribe and fully paid, subscribe but not fully paid and forfeit share account, तीनों का सम आपका बैलेंस शीट में जाएगा। ठीक है बच्चों, जिन्हें हम शेयर कैपिटल के अंदर लिखेंगे। तो बच्चों जब आप company की, अ, बैलेंस शीट शो करेंगे तो आप सबसे ऊपर लिखेंगे company का नाम Atishyokti Ltd, उसके नीचे लिखेंगे बैलेंस शीट, ब्रैकेट में एक्सट्रैक्ट लिखना मत भूलिएगा क्योंकि आप कंप्लीट बैलेंस शीट नहीं बना रहे हैं। नीचे डेट डाल दीजिएगा as at suppose thirty first March two thousand twenty three. फिर आप तीन कॉलम बनाएंगे, पहला पर्टिकुलर का, दूसरा नोट नंबर का और तीसरा अमाउंट का। और पर्टिकुलर वाले कॉलम में आपको बैलेंस शीट का फर्स्ट पार्ट लिखना है जिसका नाम है इक्विटी एंड लायबिलिटीज़। उसके अंदर पहली हेडिंग लिखनी है जिसका नाम है शेयर होल्डर फंड। उसके बाद आपको पहला सब हेड लिखना है जिसका नाम है शेयर कैपिटल, और बस इसी सब हेड को लिखना है क्योंकि हमसे क्वेश्चन में सिर्फ शेयर कैपिटल को, अ, कैसे प्रेजेंट करना है वो पूछा गया था। नोट नंबर के आगे वन डाल दीजिए शेयर कैपिटल के सामने, और अमाउंट के आगे डाल दीजिए सेवन लाख सेवेंटी एट थाउजेंड जो हमारा सब्सक्राइब कैपिटल का टोटल आया था। तो इस तरह से हमारी ये बैलेंस शीट बन जाती है बच्चों। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन अच्छी तरह समझ में आया होगा बच्चों। अगर फिर भी कोई आपको डाउट रह जाते हैं तो आप मुझे कमेंट करके आप अपने डाउट पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों के कमेंट का पक्का सॉल्यूशन प्रोवाइड करूंगा आप लोगों को। ठीक है बच्चों, जो भी आपकी क्वेरी होगी, जो भी आपका डाउट होगा उसको ज़रूर क्लियर करूंगा। थैंक यू बच्चों।